Hello and welcome back everyone. जैसा कि लास्ट वीडियो में हम लोगों ने सेकंड यूनिट फिनिश किया था, website designing using H T M L and C S S. तो HTML और CSS के कॉन्सेप्ट हमने देखे। HTML और CSS की जो वीडियो सीरीज़ है, जब भी आप कोई वीडियो देखते हैं, आपका कोई समस्या आती है, कोई डाउट आता है, तो कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर पूछिए, सच दैट आपका कोई डाउट ना रहे और एग्ज़ाम टाइम में आपको तैयारी करने में भी आसानी रहे। नाउ आज हम UNIT_3 स्टार्ट कर रहे हैं, दैट इज़ multimedia design. और यहाँ पे एक और यहाँ नाम लिखा है साथ में GIMP। Multimedia design जो हम सीखने वाले हैं वो एक टूल है, एक सॉफ्टवेयर है। देखिए, जहाँ भी मैं टूल वर्ड यूज़ करूँगा या सॉफ्टवेयर वर्ड यूज़ करूँगा, दैट इज़ सिमिलर, ठीक है। समटाइम्स अगर मैं कई बार आपका जो टेक्निकल लैंग्वेज है उसमें हम टूल्स ही लिखते हैं उसको, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा है कि आपका फर्स्ट सेशन है multimedia design tools, तो tools that means software related to multimedia design. So GIMP आपका एक सॉफ्टवेयर है, एक टूल है जो multimedia डिज़ाइंस के लिए हम लोग यूज करते हैं। और इसकी एक सबसे अच्छी खास बात यह है GIMP की कि ये ओपन सोर्स है, यानी कि फ्रीली अवेलेबल है। इसको आपको यूज करने के लिए कोई चार्ज नहीं देना पड़ता है, कोई पे नहीं करना पड़ता है, और इसका कंप्लीट वर्जन आप डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं, ठीक है। कस्टमाइज भी हो सकता है, ठीक है। सो, जो यूनिट है इसमें हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। सबसे पहले multimedia design tools के बारे में आज हम सिर्फ एक इंट्रोडक्शन करने वाले हैं, और उसके बाद में हम GIMP को स्टार्ट करेंगे कि GIMP जो टूल है वो कैसे यूज करना है, कहाँ से डाउनलोड करना है, वो सारी बातें करेंगे। उसका डिफरेंट टूल बॉक्स में क्या-क्या आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं, फिल्टर्स कैसे यूज करते हैं और लेयर्स के थ्रू कैसे काम किया जाता है। मार्केट में और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं, लेकिन GIMP हम इसलिए भी आपका सिलेबस में अभी इंट्रोड्यूस हुआ है, इस बार सिलेबस चेंज हुआ है। इससे पहले हम लोग बच्चों को जो है ड्रीम वीवर पे सिखा रहे थे, तो वो लेकिन आपका पेड सॉफ्टवेयर था एंड उसका भी कस्टमर जो ट्रायल वर्जन है वो होता है, जिससे हम लेकिन कंप्लीट एक कह सकते हैं फ्रीडम नहीं होती है उसमें, उस सॉफ्टवेयर में। यहाँ पे GIMP में आपके पास में कंप्लीट पैकेज होगा जिसको आप यूज कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी बात है जो आपको इंट्रोड्यूस हुई है आपके सिलेबस में multimedia कंटेंट को लेके, ठीक है। सो, सबसे पहले बात करते हैं multimedia design tools के बारे में। तो multimedia की मैं बार बार वर्ड हमारे सामने आ रहा है, तो सबसे पहला मीनिंग हमारा multimedia को समझना ज़रूरी है। तो multimedia जैसा कि नाम सजेस्ट कर रहा है, दो वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है, मल्टी प्लस मीडिया, ठीक है। और मल्टी का मतलब होता है मोर देन वन, Right. Multi that means more than one. और media का मतलब होता है मोड ऑफ ट्रांसमिटिंग इंफॉर्मेशन, यानी कि आप किस तरीके से कोई भी इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट करते हैं तो उसका जो मोड है दैट इज़ media. ठीक है, तो बहुत सारे मोड्स हो सकते हैं। देखिए, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आपसे जो कम्युनिकेट कर रहा हूँ वो यूट्यूब के थ्रू कर रहा हूँ, वीडियोज़ के थ्रू कर रहा हूँ। तो मेरा जो कम्युनिकेशन आप लोगों के साथ वो कैसा है, मल्टी कौन सा media यूज कर रहा हूँ, ऑडियो वीडियो। ठीक है, टेक्स्ट की फॉर्मेट भी है, ग्राफिक्स भी हो सकता है, इमेजेस का भी हम यूज करते हैं, एनिमेशन का भी। और अगर ये सारे एक साथ हम लोग जैसे यूज कर रहे हैं तो वो आपका एक इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन हो जाता है जिसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकते हैं। ठीक है, चीज़ों को इलेबरेट करना और एक्सप्लेन करना और आसान हो जाता है जब हम multimedia का यूज करते हैं, मोर देन वन media का यूज करते हैं। सिर्फ वीडियो का यूज करूँ या ओनली ऑडियो की बात करूँ तो वो एक इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं होता है। हमें साथ में ग्राफिक्स भी यूज़ करने होते हैं, इमेज भी यूज़ करना होता है, कई बार एनिमेशंस का भी यूज़ किया जाता है। ठीक है, समझाने के लिए हम टेक्स्ट का यूज़ करते हैं। तो ये एक तरीका है कैसे हम अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो कम्युनिकेट करते हैं किसी भी अदर सोर्स के साथ में। ठीक है, so multimedia deal with more than one concurrent medium in integrated manner. Okay, और ये आपका टेक्स्ट भी हो सकता है, ग्राफिक्स इमेज भी हो सकता है, audio, video, animation, whatever. And multimedia design is a art of integrate multiple form of media for designing various application, जैसे कि video games हो गए, एजुकेशन सॉफ्टवेयर्स हो गए, नेविगेशन सिस्टम हो गए, आप यूज करते होंगे different education softwares, entertainment, hospital information system. तो this is a small examples of multimedia. ठीक है, और इन्हीं को अगर हमें design करना है, हमें इनमें कोई interactive मैनर में कोई चीज़ तैयार करनी है तो उसके लिए हम प्रोसीजर सीखेंगे, GIMP टूल के बारे में कंप्लीट स्टडी करने वाले हैं। ठीक है, सो जो प्रोसेस होता है multimedia डेवलपमेंट का उसमें तीन फेज होती हैं, इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट। इनपुट में जो डेटा हम कैप्चर करते हैं, जो बेसिक हमारी नीड होती है वो आपकी इनपुट में आती है, जैसे डे, डे, डेटा कैप्चर करना डिवाइस पे, फाइल्स के फॉर्मेट में उसको तैयार करना या फिर इंटरनेट की हेल्प से उसको सोर्स को यूज करना। ठीक है, दूसरा प्रोसेस में आपका हो जाता है कि जो हमारे पास अवेलेबल डेटा है, इनपुट से जो हमारे पास डेटा आया है उसको एक मीनिंगफुल और अच्छे ढंग से तैयार करना। ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं कहूँ आपके पास डिफरेंट इमेजेस हैं, ऑडियो है, वीडियो है, लेकिन उसको एक सिस्टमेटिक वे में बनाना सच दैट वो एक अच्छा एडवर्टीजमेंट बन सके, एक ऐड बन सके, तो वो आपका किस वो प्रोसेस में आ जाता है, Data is process applied by various animation effect, compression, file format conversion, decompressing, editing, ये जो काम है हमारे वो प्रोसेसिंग में आते हैं। और फाइनलाइज जो आपका एक कंप्लीट तैयार होके आता है, जो आप डिलीवर कर सकते हैं, वो आपका आउटपुट में आ जाता है। यानी कि प्रोसेस्ड इनपुट आपका क्या कहलाता है, आउटपुट कहलाता है। एंड वन मोर थिंग कि अगर मैं बात करूँ multimedia क्यों अट्रैक्शन का इतना ज़्यादा यूज होता है, यानी कि इतना अट्रैक्टिव होना उसके रीज़न है कि उसकी जो पब्लिसिटी है, यानी कि multimedia कंटेंट जो है वो कितनी आप देखते होंगे कि उसका जो रिजल्ट है वो किस तरीके से इंक्रीज होता है। ठीक है, एक आप स्टैटिक website देखिए और एक आप कमर्शियल website देखिए, दोनों में आपको डिफरेंस नज़र आ जाएगा कि उसके यूजर्स कैसे इंक्रीज हो रहे हैं। आप एक फ़्लिपकार्ट पे की website पे जाइए और एक आप कोई लोकल किसी website पे जाइए तो आपको देखें, देखने को मिल जाएगा कि आप किस तरीके से यूजर्स बढ़ जाते हैं जब आपका multimedia वहाँ पे यूज होता है। ठीक है, तो इसमें आपका डिफरेंट तरीके हैं। सबसे पहली चीज़ की सिंप्लिसिटी है यूज करने में, इंटरेक्टिव इंटरफेस बनाया जा सकता है multimedia की हेल्प से, ताकि उस जो सिस्टम है उससे इंटरफेस हमारा बेटर हो और कंटेंट को अच्छे से डिलीवर किया जा सकता है। और कॉस्ट इफेक्टिवनेस, यानी कि ज़्यादा कम कॉस्ट में आपका अच्छा आउटपुट बनाया जा सकता है, अच्छा आपका रिजल्ट दिया जा सकता है। एंड फन एलिमेंट्स डाले जा सकते हैं multimedia की हेल्प से। सो, इस चैप्टर में हमारा जो फोकस रहेगा वो multimedia जो सॉफ्टवेयर्स होंगे कि कैसे हम multimedia सॉफ्टवेयर्स को यूज कर सकते हैं मैनिपुलेटिंग करने के लिए, multimedia फीचर्स कैसे यूज किए जा सकते हैं। और जो मैं बार बार कह रहा था कि GIMP जो है तो open source multimedia design tool के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे, सच दैट वो आपके पास उसका सोर्स कोड है वो फ्रीली अवेलेबल होगा, तो आपको पे नहीं करना पड़ेगा जो सॉफ्टवेयर पे हम काम करेंगे। Adobe Photoshop has been use predominantly over the years of image editing and but now various open source tools image are editing are available. तो यहाँ पे ये जो है वो आपका ओपन सोर्स नहीं है एडोब फोटोशॉप, तो लेकिन बहुत सारे ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर आ गए तो हम उनका यूज करेंगे। कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे दिए हुए हैं आपके सिलेबस में, जो है GIMP है वो हम स्टडी करेंगे। एंड उसके अलावा फोटोर है, फोटोलेक्सेल है, स्नैपसीड है, पेन डॉट नेट है, ऑटोडेस्क पिक्सल है, पिकासा है, ये आपके फ्रीली ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हैं, इनका यूज आप कर सकते हैं। अगर हम एक टूल पे काम करना सीख लेंगे GIMP पे तो डेफिनेटली आगे हम लोग जो है वो अदर सॉफ्टवेयर्स पे भी काम कर पाएंगे, क्योंकि ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, little bit look and feel का डिफरेंस आता है। तो कुछ यहाँ पे आपके विंडो बेस्ड सॉफ्टवेयर्स हैं, कुछ एंड्रॉयड बेस्ड सॉफ्टवेयर्स भी हैं जिनको आप अपने मोबाइल्स पे भी यूज कर सकते हो। जैसे स्नैपसीड है तो आप इसको मोबाइल पे भी यूज कर सकते हो, ठीक है। एंड GIMP software एक अच्छा और पावरफुल टूल है, इसके बारे में हम कम डिटेल में स्टडी करेंगे। सो, आज के सेशन में इतना ही है, और अगर कोई समस्या आती है, कोई डाउट है multimedia को लेके, multimedia की डेफिनेशन को लेके, तो डेफिनेटली आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। एंड फुल फॉर्म ज़रूर याद रखना GIMP की, okay, GNU image manipulation program. Next class में हम लोग सब स्टडी करने वाले हैं। So till then keep watching, keep learning, thank you.